कि अ कि अ आ आ आप सब्धिक हमारे चैनल पर स्वागत हैं आज कि वीडियो में एक इंबॉर्डन को डिस्कस करने जा रहे हैं ये कोशन हालागी मेटलॉरें थेवराम पर बेस्ट हैं लेकिन हमें इस कोशन को सौर्व एने के लिए लेकिन पादेगी कहां और कैसे आप को inverse x by McLaurin's theorem and fight the general term हमें इसका एक्सपेंड गरना हो साती साथ एंड में आपको इसका जनरल टम की सुरुप से एक्सपेंड हो रहा है वो भी आपको पाताना है तो जिस टम का हमें इक्सपेंड करना उसे हमने वालेट करनी है किर फॉस्ट आपको पता है में अग्सपेंशन होता है इस पर बिस्ट मैं और बहुत सब्सक्राइब पहले ही कर रखें हैं आप जाके देख सकते हैं तो पहली बाद आरिविटिव किया हूं तो मुझे मिल जागा स्क्वार उपलाओ दूबारा गरें तो कितना लंब हो जाएगा और हमें तो य एं तक तीन चार पालगा शे एसे चाहिए होते हैं आपको एं बुदा इस दिखानी बढ़ती है अब आप क्या अब देखार देख देखर देखें एंगे इसका फिर से दिफिरेंट कर देंगे दो इसमें 1st into 2nd लगा दिया मैंने 1st into 2nd derivative plus 2nd into 1st derivative y square को जाएगा 2y1 y1 को y2 और a square constant यहाँचे 2y y को y1 इससे जब आप solve कर लेंगे दो आपको मिल जाएगा 1-x square y2 x y1-a square y equal to 0 equation no.3 ठीक मैंने बोला आपको nth करके दिखाना है अब nth term तो इसमें आनी रहा है अनल टंग वनाने के लिए मैंने बोला था या तो particular series उस रूप में मिल जाए जो हम general form जानते हैं इन में से कोई भी general form की रूप में नहीं दिख रहा है और जब नहीं दिख रहा है तो हमें लेनी पड़ेगी मदद लेमिनिट्स theorem की लेमिनिट्स theorem किया गयती है कभी दो या दो से जादा function हो तो हम लेमिनिट्स theorem का अप्लाई कर जकते हैं दिखाने के लिए तो हमें लगाना है यहाँ पर डिखेंशेशन कितनी मदद एंट्टेम्स तो लेनी पड़ेगी लेमिनिट्स theorem की मदद तो यह देरिवटिव एंट्स कर दिया मैंने इस वाले function का भी दो function है यहाँ पर भी दो function है derivative n यह स्क्वार कॉंस्टेंट वह भारा गया derivative n y अब मैंने इस पर ट्रीक बहले ही बता रखा है कि कैसे शॉल किया जाते हैं तो यह लेमिनिट्स theorem में पहले किया था nc0 nc0 का 1 जो polynomial function है वो ऐसे ही हो जाएगा और y 2 है तो यहाँ y n plus 2 हो जाएगा 1 फिर nc2 होता है उसकी वैल होती n and manage 1 upon factorial 2 ओके फिर आपको इसका derivative करना है minus 2x का 2 और इससे degree और एक कम कर देंगे y n दोबारा करेंगे तो 0 हो जाना है 2 का derivative 0 तो यही तक करना था मतलब फिर से आप यहाँ पर आजाएगे polynomial 1 है तो यहाँ nc0 के बिल्वन polynomial y n plus 1 फिर nc1 का n ही होता है x का derivative 1 हो जाएगा जिसे लिखे ना लेकिकी बात है और यहाँ से y n हो जाएगा कि इसक्वाइड और वाई का derivative तो यह न ही होता है अब उबर वाले टेम को जाब स्वाल कर लेंगे तो आपको यह मिल जाएगा 1 minus x square y n plus 2 minus 2 n plus 1 x y n plus 1 minus n square plus a square y n equal to 0 n में आ गया ठीक y n में आ चुगा है हमारा सीरीज यह जा गई है ठीक है हमारे पास already जब हमारे पास सीरीज हमने स्टार्टिंग पर ही निगाल दिया था तो मुझे y 0 y 1 0 की वैलू चाहिए ना मैं यहां से और यहां से बढ़ी आसानी के साथ निगाल से निगाल से और यहा 1 0 चाहिए तो y 1 0 यहां पर रखना है मेरे को तो a y 0 अपॉन रूट 1 मैंने से स्कूरर तो x के जगा पर क्या रखना हो दा 0 और y के जगा पर y 0 जागा और y 0 के मेल 1 है इसको सॉल करेंगे तो a y 1 0 के मेल आ जाएगी similarly आपको निकालना y 2 0 y 2 0 actually आपको यहां से मिलेगा यह वाली जो एनस सेरीज आई है ना y 2 0 आपको देखो y 2 0 चाहिए तो आपको x के प्लेस पे 0 रखना है और n के प्लेस पे भी 0 रखना है और फिर सॉल करना और जहां पर y 1 आएगा जहां पर y 1 आएगा और y 0 आएगा वह अमिल जाएगा n की प्लेस पर 1 रखने पर और x की प्लेस पर 0 रखना कंबल सरी है उस हिसाब से आप निकालता जाएंगी तो आपको यह वैल्यूस मिलती जाएगी अब इन वैल्यूस को वाही मेकलोरियूones ठेलं में में क्या उतना तरो दों रख दिए वमारा आंसर आ लेकिन से उले जनरेटम में निगा लो कि आप सीरीष देख रहे हैं क्लियर यहां से पूरा जिए सिरीज बैर्य कर रहें वह इस रुपमें कर रहे है एक्स की पावल एंपोन इस रूप में रही ऐसे पूछ चर्म को समझ में जरूर आया होगा अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक करने के बाद शेर कर डिये अपने दोस्तों के साथ और चैनल पे नहे हैं तो यह सबस्क्राइब करने के बाद नोटिफिक्शन बेल को जरूर प्लेकरने केए नेक्स्ट वीडियो आपको जिसमी टॉपिक पर चाहिए मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं